नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 12 जनवरी शाम 7 बजे राजस्थान की खास खबरें। विधानसभा सत्र शुरू होने में महज सप्ताह भर का समय बचा है, लेकिन अभी तक कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष के नाम पर फैसला नहीं हो पाया है। अंदरूनी खींचतान के चलते कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष के चुनाव को लेकर तीन धड़े बन गए हैं। तीनों ही अलग अलग नाम आला कमान को सुझा रहे हैं। एक तरफ सचिन पायलट खेमा है तो दूसरी तरफ पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। गहलोत जिस नाम से सहमत नहीं, पायलट गुट उसी के लिए पैरवी करने में जुटा है। तीसरा खेमा उन नेताओं का है जो दिल्ली की सियासत में भी दखल रखता है। पार्टी सूत्रों की माने तो कांग्रेस कोई नया प्रयोग नहीं करना चाहती, इसलिए दलित, आदिवासी कार्ड और जाट ब्राह्मण कॉम्बिनेशन में से एक चुनने पर मंथन कर रही है। कांग्रेस में नेता प्रतिपक्ष के लिए फिलहाल महेंद्र जीत मालवीय, गोविंद सिंह डोटासरा, हरीश चौधरी, हरिमोहन शर्मा, टीकाराम जूली के नाम प्रमुख दावेदारों के तौर पर चल रहे हैं। अजमेर जिले में नाबालिग से रेप के आरोपी को पोक्सो कोर्ट ने 20 साल कठोर कारावास की सजा सुनाई है, साथ ही उनचास हजार का आर्थिक दंड लगाया है। मामले में अभियोजन पक्ष की ओर से 16 गवाह और 23 दस्तावेज पेश किए गए थे। एडवोकेट रूपेंद्र कुमार परिहार ने बताया कि ज्वाजा थाने में 20 नवंबर 2021 को दर्ज रिपोर्ट में पीड़ित ने अपनी नाबालिग बेटी को बहला कर ले जाने का आरोप लगाया था। पुलिस ने पीड़िता को गुजरात से दस्तयाब किया। पीड़िता के बयानों पर आरोपी के खिलाफ पोक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया। इसके बाद टीम ने जिला ब्यावर निवासी आरोपित 22 वर्षीय गोविंद सिंह और राहुल सिंह को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। एफएसएल व डीएनए रिपोर्ट में पीड़िता के साथ रेप और प्रेग्नेंट होने की पुष्टि हुई। इसके बाद जज ने मामले में सुनवाई करते हुए आरोपी को 20 साल कठोर कारावास की सजा सुनाई। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित वरिष्ठ अध्यापक परीक्षा में बैठने वाले डमी कैंडिडेट भैराराम को अजमेर जिले की सिविल लाइंस थाना पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मूल कैंडिडेट ओम प्रकाश की पुलिस को तलाश है। प्रारंभिक जांच में सामने आया कि दोनों आरोपी साथ में रहकर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे थे। भैराराम ग्रेड फर्स्ट लेक्चरर में सिलेक्ट हो गया। सारा खर्च ओम प्रकाश उठा रहा था। पूछताछ में भैराराम ने बताया कि ओम प्रकाश से यह तय हुआ था कि खर्चे के बदले वह उसकी जगह एग्जाम देगा। आरपीएससी की ओर से दर्ज रिपोर्ट में बताया कि वरिष्ठ अध्यापक परीक्षा 2022 का सामान्य ज्ञान एवं शैक्षणिक मनोविज्ञान और हिंदी का एग्जाम 22 दिसंबर 2022 को हुआ। कैंडिडेट ओम प्रकाश का परीक्षा केंद्र उदयपुर शहर में था। सूचना पर आयोग ने रिकॉर्ड की जांच की तो पता चला कि मूल कैंडिडेट ओम प्रकाश के स्थान पर भैराराम बिश्नोई निवासी करावड़ी सांचोर ने ये दोनों परीक्षाएं दी थी।
भीलवाड़ा में घर के बाहर कमरे में सो रही बीए फर्स्ट ईयर की युवती की हत्या के मामले में पुलिस ने खुलासा कर दिया। युवती की हत्या उसी के प्रेमी ने की थी। आंसीद इलाके के बरसनी गांव में बेटी का शव देखने के बाद परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। सूचना पर पुलिस, एफएसएल और डॉग स्क्वाड की टीम मौके पर पहुंची। इसके बाद जांच में दो युवकों को राउंड अप किया गया तो कहानी खुलकर सामने आ गई। बरसनी गांव में 18 वर्षीय अनु रैगर हत्याकांड का पुलिस ने कुछ ही घंटे में खुलासा कर दिया। एसपी श्याम सिंह ने बताया कि प्रेम प्रसंग में विवाद के बाद अनु की हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने दो आरोपियों 20 वर्षीय कैलाश रैगर निवासी मोटरास शंभूगढ़ और 21 वर्षीय गोविंद रैगर को गिरफ्तार किया है। मामले में एक बाल अपचारी भी शामिल है। मृतक अनु की कैलाश से दोस्ती थी। दोनों के बीच अनबन होने के चलते उसकी हत्या कर दी। सीकर जिले में क्रेडिट कार्ड से बिजली के बिल जमा करने के नाम पर लाखों रुपए की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। आरोपी ने विद्युत विभाग के ऑफिस से बिजली के बिल जमा कर रहे कर्मचारी से पैसे ले लिए और बिल ऑनलाइन जमा करने का झांसा दिया। मामला कोतवाली थाना क्षेत्र का है। एसीजीएम कोर्ट सीकर में दी शिकायत में 27 वर्षीय पंकज कुमार निवासी नवलगढ़ झुंझुनू ने बताया कि वह सीकर में अजमेर विद्युत वितरण निगम के ऑफिस में ठेकेदार के अंडर में बिजली के बिल इकट्ठे कर पेमेंट बिजली विभाग के अकाउंट में जमा करता है। टेक्निकल हेल्पर आरोपी विनोद कुमार ने पंकज से कहा कि उसे पैसों की जरूरत है और कहा कि वह बिजली के बिल ऑनलाइन अपने क्रेडिट कार्ड से जमा कर देगा और पंकज उसे नगद कैश दे देवे। आरोपी विनोद के कहने पर पंकज कुमार ने उसे एक लाख अठहत्तर हजार नौ सौ अठहत्तर का कैश दे दिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। प्रतापगढ़ पुलिस टीम ने जिला जेल में बंद बंदी द्वारा जमीन के मामले में धमकी देने में सहायता करने वाली उसकी पत्नी के खिलाफ केस दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है। कोतवाली थाना अधिकारी भगवान लाल ने बताया कि 10 जनवरी को एक गोपनीय पत्र पुलिस को मिला, जिसमें लिखा हुआ था कि प्रतापगढ़ निवासी बंदी अकबर खान ने अपनी पत्नी के माध्यम से कॉन्फ्रेंस कॉल कर प्रतापगढ़ के ही इमरान मंसूरी को जमीन की रजिस्ट्री अपनी पत्नी के नाम करवाने को लेकर धमकी दी थी। जांच में ये जानकारी सही पाई गई, जिस पर एसपी अमित कुमार ने मामले को गंभीरता से लेते हुए तुरंत कार्रवाई कर प्रतापगढ़ थाने में मामला दर्ज किया। तकनीकी साक्ष्य की सहायता से यह प्रमाणित हुआ कि बंदी अकबर ने जेल में बंद रहते हुए अपनी पत्नी के मोबाइल से इमरान खान को धमकी दी थी। बहरोड जिले के कोटपुतली में 18 साल की लड़की ने अपने पिता समेत 15 लोगों के खिलाफ रेप का केस दर्ज करवाया है। पीड़िता ने बताया कि जब वह 12 साल की थी तो उसके पिता ने शराब के नशे में उसके साथ रेप किया था। पिता ने उसे भी शराब पिलाई और किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी भी दी। यह बात मम्मी को बताई तो उन्होंने विरोध किया। तब पिता ने घर छोड़कर जाने और जहर खाने की बात कही। ऐसे में मेरी मां ने मुझे चुप रहने की सलाह दी। घटना के छह महीने बाद पिता ने मुझसे कहा कि हम पर काफी कर्जा हो गया है, मैं जैसा कहता हूं तो वैसा कर देगी तो हमारा कर्जा उतर जाएगा, और अगर तू नहीं मानी तो मैं तुझे जान से मार दूंगा।
मैं डर गई और उनका कहना मानने को तैयार हो गई। मेरे पिता आदमियों को लाने लगे। कई लोग तो मेरे दादाजी की उम्र के थे, वो मेरे साथ जबरदस्ती करते थे। इसके लिए मुझे टैबलेट दी और शराब भी पिलाई जाती थी। डीएसपी मदन जैफ ने बताया कि 15 लोगों के खिलाफ दुष्कर्म सहित पोक्सो एक्ट में केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अलवर के सदर थाना क्षेत्र के किथूर गांव के पास अज्ञात वाहन की टक्कर से बाइक सवार होटल मैनेजर की मौत हो गई। युवक दो महीने पहले ही गांव आया था। सदर थाना क्षेत्र के किथूर का बास निवासी तीस वर्षीय वतन चौधरी की सड़क हादसे में मौत हो गई। उनके भाई ने बताया कि वतन चौधरी पहले से कतर में होटल में बतौर मैनेजर नौकरी कर रहे थे। वह अपने घर से बाइक से बाजार जाने के लिए अलवर की तरफ आ रहे थे। गांव से कुछ ही दूरी पर तेज गति से आ रहे वाहन ने उनकी बाइक को टक्कर मार दी, जिससे वे गंभीर रूप से घायल हो गए। जिला अस्पताल में इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। वाहन का पता लगाने में पुलिस लगी है। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। गैंगस्टर अर्श डल्ला के साथी को मानसा की स्पेशल ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के पास से एक रिवॉल्वर बरामद किया है। आरोपी को पटियाला बस स्टैंड फायरिंग मामले में जुड़ा हुआ था। मानसा एसपी बालकृष्ण ने बताया कि स्पेशल ब्रांच ने गैंगस्टर अर्श डल्ला के एक करीबी शख्स से पिस्तौल बरामद की है। पटियाला बस स्टैंड फायरिंग मामले में मुख्य आरोपी और अर्श डल्ला के करीबी जशनदीप को मानसा की स्पेशल ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। यह आरोपी स्पेशल ब्रांच के प्रभारी इंस्पेक्टर जगदीश शर्मा की गिरफ्त में आया है, जिसने पिछले दिनों पटियाला में फायरिंग की थी। आरोपियों के पास से मिले पिस्तौल के बारे में कहा जा रहा है कि यह एक खतरनाक हथियार है और इसे भारत में नहीं खरीदा जा सकता है। टोंक जिले में सक्रिय चोर गिरोह लोगों को भारी नुकसान पहुंचा रहे हैं। बीती रात को भी पांच नकाबपोश चोरों ने सोनवा रोड पर स्थित एक कुलदीप फिलिंग सेंटर नाम के पेट्रोल पंप के ऑफिस का लॉक तोड़कर गले में रखे करीब डेढ़ लाख रुपए लेकर चोरी कर लिए। यह वारदात पंप पर लगे सीसीटीवी में भी कैद हो गई। घटना के समय दो पेट्रोल पंप कर्मचारी ऑफिस के पीछे की ओर बने कमरे में सो रहे थे। इस संबंध में पेट्रोल पंप के संचालक कुलदीप सिंह ने मेहंदवास थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि चोर रात को घुसे और वे एक घंटे तक रहे। ऑफिस के कांच के गेट को बिना तोड़े लॉक को तकनीकी सहायता से खोल चोर अंदर घुसे और गले में रखे करीब डेढ़ लाख रुपए चुरा लिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।